Welcome दोस्तों, एक और फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel tech JCC पे। आज मैं आपके लेके एक और नया वीडियो। आज हम बात करेंगे C Language में इफ़ और if-else के बारे में, ठीक है। आपने हमारी वेबसाइट पे आ जाना है Tech JCC dot com पे, और वहाँ पे आपको मिलेगा कंट्रोल स्ट्रक्चर, ठीक है। कंट्रोल स्ट्रक्चर पर क्लिक करोगे, ये वाला पेज ओपन हो जाएगा, तो आपको वहाँ पे मिलेगा इफ़। इफ़ क्या होता है, तो थ्योरी तो सिंपल ही है। तो अब इफ़ आज हम करेंगे if else if, if else if else if, ठीक है। तो सबसे पहले हमने जो सिंपल सा हमारा प्रोग्राम है, ठीक है। इस पेज को थोड़ा सा और जूम कर लेते हैं, तो ठीक, तो थोड़ा बड़ा हो गया। सबसे पहले हैश इंक्लूड, हैश का मतलब प्री प्रोसेस इंक्लूड के इंक्लूड कर शामिल कर प्रोग्राम में क्या शामिल कर S T D O. S T D O की full form standard input output header file, ठीक है। उसके बाद hash include pre process include conio का मतलब console input output header file, ठीक है। वॉइड मेन हमारा एंट्री पॉइंट है, C Language हो, सी प्लस प्लस हो, जावा हो, सी शार्प हो, कोई भी लैंग्वेज हो जिसमें मेन आता है, मेन यूज़ किया जाता है, तो प्रोग्राम हमारा कहाँ से स्टार्ट होता है, वॉइड मेन से स्टार्ट हो। प्रोग्राम स्टार्ट हो गया। सबसे पहले हमने दो वेरिएबल ले लिए, ठीक है, दो वेरिएबल ले लिए जाए इंट ए बी, ठीक है, दो इंटीजर वेरिएबल ले लिए। इसमें हमने सिर्फ इंटीजर नंबर एंटर कर दिया। इंटीजर मतलब नॉर्मल न्यूमेरिक नंबर, जैसे पाँच सात आठ कुछ भी, कोई पॉइंट वाली वैल्यू नहीं होगी, कोई डेसिमल वैल्यू नहीं होगी, सिंपल वैल्यूज हम इसमें एंटर करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले क्लियर स्क्रीन हुई, अपनी कंसोल को हमने क्लियर कर दिया। तो सबसे पहले हमने एक मैसेज प्रिंट होगा आपकी स्क्रीन पे, enter the value of A. उसके बाद हम ब्लैक स्क्रीन पे वैल्यू एंटर करेंगे, तो ए की वैल्यू हमने एंटर कर देंगे, प्रिंट मैसेज होगा। उसके बाद स्कैन एफ करेंगे, बी की वैल्यू एंटर करेंगे। सपोज करो हमने ए की वैल्यू एंटर कर दी फाइव, बी की वैल्यू एंटर कर दी सेवन, ए की फाइव बी की सेवन, ठीक है, ए की फाइव है बी की सेवन। तो ऐसे हम कंडीशन टेस्ट करेंगे कि जो फाइव होता है जो ग्रेटर देन है, इसका ये ये सिंबल का ध्यान रखना, जो रिलेशन ऑपरेटर है ग्रेटर देन, कि जिसकी तरफ जो मुंह खुला है ना उसकी उसमें वैल्यू बड़ी होनी चाहिए, उसमें वैल्यू बड़ी होनी चाहिए, बिगर होनी चाहिए, ग्रेटर होनी चाहिए, ठीक है। ए में फाइव है, बी में सेवन है, ठीक है। फाइव जो बड़ा होता है सेवन से, ये देखो इधर फाइव है इधर सेवन है, ठीक है। ए में फाइव बी में सेवन, जो फाइव बड़ा होता है सेवन से नहीं, कंडीशन फॉल्स होगी ना, फाइव तो बड़ा नहीं होता क्योंकि जिधर मुंह खुला है उधर उस, उस साइड वैल्यू बड़ी होनी चाहिए, तो कंडीशन ट्रू होएगी। तो इस इस टाइम तो कंडीशन फॉल्स हो रही है क्योंकि फाइव है, फाइव लेस देन होता है सेवन से, जो पाँच होता है वो ग्रेटर देन होता है सेवन से, फाइव ग्रेटर देन सेवन नहीं, कंडीशन फॉल्स, कंट्रोल हमारा नीचे आ गया, इस बॉडी में एंटर नहीं करा। अगर ये कंडीशन ट्रू होती तो कंट्रोल हमारा इस बॉडी में एंटर हो जाता, पर कंट्रोल कंडीशन फॉल्स हो गई, कंट्रोल हमारा नीचे आ गया, ठीक है। उसके बाद जाए ये वाली कंडीशन टेस्ट करेगा कि जो पाँच होता है वो छोटा होता है सात से, जे हाँ इधर वैसे वैल्यू बड़ी होगी ना अभी, बी में सात है, ए में हमारी पाँच है, पाँच में ए में फाइव बी में सेवन, जो पाँच फाइव होता है वो लेस देन होता है सेवन से, यस लेस देन होता है, कंडीशन ट्रू हो गई, हमारा कंट्रोल बॉडी में आ गया बी is big, ठीक है। तो मैसेज प्रिंट हो गया बी is big. इसी तरह से A is J equal to है, ये जो सिंगल इक्वल टू होता है असाइनमेंट ऑपरेटर, जे है कंपैरिजन ऑपरेटर, ठीक है।
ठीक है, ये कंपेयर करता है कंपैरिजन करता है मतलब चेक करता है कि दोनों बराबर है, एक पाँच पाँच जो सात के बराबर होते हैं, नहीं, वो तो कंडीशन फॉल्स है, पाँच तो छोटा होता है, सेवन जो बड़ा होता है, ठीक है। तो पाँच जब बराबर नहीं होते सात के तो कंडीशन फॉल्स हमारा कंट्रोल गैच के बाहर आ गया, ठीक है। तो इस प्रोग्राम ने हमने कौन सी वैल्यू दी है? थर्टीन और नाइन ठीक है। तो ए में हमने नाइन दी ए सॉरी ए में हमने तेरह वैल्यू दी थर्टीन बी में नाइन तेरह बड़े होते हैं नाइन से येस कंडीशन ट्रू होगी कंट्रोल बॉडी में बी इज़ बिग ठीक है। अगर हम देखते हैं कि जो तेरह ए में तेरह है बी में नाइन तेरह जो छोटे होते हैं नाइन से नहीं कंडीशन फॉल्स बाहर आ गया, ठीक है। जो इसके ए में तेरह बी में नाइन तेरह बराबर होते हैं नाइन के जे भी नहीं कंडीशन फॉल्स हो गई, ठीक है। उसके बाद आ, हमने नाइन ए में छोटी दे दी बी में बड़ी दे दी, दोनों बराबर दे दी, ठीक है। दो में दोनों जगह ए में भी तेरह दे दी बी में भी तेरह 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 से तेरह तेरह से बड़े होते हैं, नहीं कंडीशन फॉल्स जहाँ पे तेरह जो है थर्टीन वो लेस देन होते हैं थर्टीन से नहीं कंडीशन फॉल्स थर्टीन जो इक्वल टू होते हैं thirteen yes A is equal to B ठीक है। तो जो सिंपल इफ़ का प्रोग्राम है जो करते हैं हम अपने अभी, ठीक है, तो इसमें करते हैं हम, ठीक है। तो प्रोग्राम हमने टाइप कर लिया, तो देखते हैं इसका आउटपुट। अभी हमने F9 की F9 से कंपाइल, अगर आप F9 से कंपाइल नहीं करना चाहते तो जहाँ से आप कंपाइल कर सकते हो, ठीक है। कंपाइल किया मैंने कंट्रोल F9 से, तो जहाँ से कंपाइल कर लिया, कोई भी एरर नहीं आई। उसके बाद रन किया, रन कंट्रोल कंट्रोल F9, ठीक है। अल्ट्रा F9 से कंपाइल कर लिया, कंट्रोल F9 से रन हो गया, ठीक है। तो पहले हमने वैल्यू एंटर की, ए की वैल्यू थर्टीन, बी की वैल्यू सेवन, तो ए इज़ बिग, ठीक है। फिर प्रोग्राम को रन किया हमने, अभी ए की वैल्यू को हमें सेवन किया और बी को थर्टीन की, बी इज़ बिग. अभी दोनों की thirty thirteen thirteen value enter कर देंगे, ठीक है। तो control F nine thirteen thirteen, ठीक है, दोनों इक्वल टू हो गए। मतलब कि जे है इफ, जे अगर हमने कल एक इफ ही यूज़ करनी है, इफ कैसे काम करता है वो हमने देखा कि एक ही कंडीशन ट्रू है, इफ बॉडी में कंट्रोल तभी आएगा जो इफ की कंडीशन ट्रू होती है। अगर इफ की कंडीशन फॉल्स होएगी तो कंट्रोल कभी भी बॉडी में नहीं आएगा। इफ कंडीशन ट्रू है कि ए की वैल्यू ग्रेटर देन होगी बी से तो बॉडी में कंट्रोल आ जाएगा। अगर ए की वैल्यू लेस देन होती है बॉडी जिस जो मतलब जे जहाँ पे ए की वैल्यू लेस देन होती है बी से तो कंट्रोल हमारा कभी भी बॉडी में नहीं है। मतलब कंडीशन देखेगा, अगर कंडीशन ट्रू है तो कंट्रोल बॉडी में, अगर कंडीशन फॉल्स है तो कंट्रोल कभी भी बॉडी में नहीं आएगा। जैसे हमने वैल्यू एंटर की, सपोज करो ए, <clears throat> हमने ए की वैल्यू को छोटा कर दिया, हमने ए को सेवन कर दिया, बी को नाइन कर दिया, और जो सेवन होते हैं वो ग्रेटर देन होते हैं नाइन से, नहीं, कंडीशन फॉल्स नीचे आ जाएगा।
और बी की वैल्यू हमने की सेवन ए की वैल्यू सेवन बी की नाइन जो वैल्यू सेवन होती है वो लेस देन होती है नाइन से yes B is A B is big ठीक है, दोनों वैल्यू इक्वल टू जो इक्वल टू वाला तो इक्वल टू आ जाएगा, ठीक है। इस तरह से हमारा जो प्रोग्राम है इफ़ का, अब हम प्रोग्राम करते हैं if else का, ठीक है। तो दूसरा प्रोग्राम आ गया हमारा, ठीक है। मतलब एक बात एक बात का ध्यान रखना कि if else पे कंट्रोल तभी आएगा अगर इफ़ की कंडीशन फॉल्स होती है। अगर इफ़ की कंडीशन फॉल्स नहीं होती तो कंट्रोल कभी भी एल्स पे नहीं आएगा, ठीक है। चलो इसका देखते हैं प्रोग्राम। ए दो वेरिएबल है ए और बी, जहाँ पे मैसेज प्रिंट हुआ है enter the value of A, हमने वैल्यू एंटर कर दी स्क्रीन पे, ब्लैक स्क्रीन पे जैसे कर रहे थे वैल्यू, तो बी की वैल्यू सेम एंटर कर दी। तो सबसे पहले हमने वैल्यू एंटर की इसमें, तो हमारा सपोज करो नाइन कर दी और बी में हमने सेवन कर दी, ठीक है ठीक है, ए में नाइन बी में सेवन, तो जहाँ पे कंडीशन ऐसे टेस्ट होएगी, ठीक है, जो नाइन होता है वो ग्रेटर देन होता है सेवन से, ये देखो जो नौ बड़ा होता है सेवन से, यस कंडीशन ट्रू है, कंट्रोल बॉडी में इज़ बिग, ठीक है, ये वैल्यू देते हैं हम नाइन बी में सेवन, ठीक है, ए इज़ बिग आ गया। उसके बाद हमने की करना है, ए, ए में क्या कर देना है, ए में हमने सेवन कर देनी है तो बी में नाइन कर देना है, ठीक है, ए में छोटी बी में बड़ी, तो जहाँ पे आ जाएगा सेवन और जहाँ पे आ जाएगा नाइन, ठीक है। तो सेवन जो होता है, ए में सेवन कर दी बी में नाइन, तो वैल्यू जो सेवन जो ग्रेटर देन होती है नाइन से, जो सात होता है वो बड़ा होता है नाइन से, नहीं कंडीशन फॉल्स हो गई क्योंकि सात बड़ा तो नहीं होता, छोटा होता है, ठीक है। अभी कंट्रोल एल्स पे जाएगा, अभी कंट्रोल एल्स पे जाएगा। पहली बार की कंडीशन ट्रू होगी थी, कंडीशन ट्रू हो गई जब ए इज़ बिग आ गया, उसके बाद कंट्रोल बाहर सीधा बाहर आ जाएगा, ठीक है। पर इस बार इफ़ की कंडीशन फॉल्स हो गई तो सात बड़े नहीं होते, छोटे होते हैं, सात बड़े होते हैं नौ से, नहीं कंडीशन फॉल्स, हमारा कंट्रोल नीचे आ गया अभी, ठीक है। अभी एल्स पे, मतलब एल्स पे कंट्रोल तभी जाएगा अगर इफ़ की कंडीशन फॉल्स होती है। अगर इफ़ की कंडीशन फॉल्स नहीं होती तो कंट्रोल कभी भी एल्स पे नहीं जाएगा, ठीक है। तो अभी इसमें हम इस पे कंडीशन फॉल्स होकर नीचे आ गया। अभी इस पे चेक किया, जो सात होते हैं वो छोटे होते हैं नाइन से, नौ से छोटे होते हैं सात। ए में वैल्यू कितनी है सेवन, बी में कितनी है नाइन है। आज इससे इस तरह टेस्ट हो रहा है, सेवन लेस देन होता है नाइन से, जो सात होते हैं वो छोटे होते हैं नाइन से, यस कंडीशन ट्रू है, ए में सेवन वैल्यू है, बी में नाइन है, कंडीशन ट्रू है, कंट्रोल हमारा बॉडी में आ गया बी इज़ बिग, ठीक है। उसके बाद मैसेज प्रिंट करने से कंट्रोल सीधा बाहर चला गया, ठीक है, गेच पे चला गया, बाहर चला गया। दिखा देते हैं आपको प्रोग्राम चला के इसका, सेवन और नाइन, ठीक है, बी इज़ बिग. अब क्या करते हैं हम अभी दोनों की वैल्यू इक्वल कर देते हैं, सॉरी, तो अभी हम आ, सबसे पहले ए को भी सेवन दी, बी को भी हमने सेवन दे दी वैल्यू, ठीक है। तो जहाँ पे चेक करेगा कि जो सेवन होता है वो सेवन से ग्रेटर देन होता है, नहीं, जहाँ पे ए में भी सेवन है बी में भी सेवन है, जो सेवन होता है वो लेस देन होता है सेवन से, नहीं। पर जहाँ पे तो एल्स पार्ट पे अगर इस देखो इस पे एल्स पे कोई भी कंडीशन नहीं लगी, जो इसमें तो कोई दिक्कत नहीं, कोई भी कंडीशन होगा प्रोग्राम एग्जीक्यूट होएगा, ठीक है। अगर अगर इफ, इफ जहाँ पे हमने कंडीशन लगाई होगी तो कंडीशन टेस्ट होगी, अगर कंडीशन ऐसे हमने कंडीशन लगाई हुई तो कंडीशन हमारी टेस्ट होगी ऐसे, ठीक है। पर हमने अभी कोई कंडीशन नहीं लगाई तो कंडीशन कोई भी हो तो ऊपर वाली अगर फॉल्स होगी तो एल्स ने तो एग्जीक्यूट होना ही होना है, एल्स ने क्या करना है, एग्जीक्यूट होना ही होना है, तो हमारा मैसेज प्रिंट हो जाएगा A is equal to B, ठीक है। अभी ठीक है सेवन, ठीक है। तो अभी हम करते हैं वैल्यूज़, <clears throat> अभी अभी एक और चीज़ देखते हैं, ठीक है। ये भी हो गया, तो अभी हमने इसको जहाँ पे लगे रहने देते हैं, इसको डिलीट कर देते हैं, ठीक है। तो ऐसे देखते हैं वैल्यू, ठीक है। प्रोग्राम को किया बीस बिग, ठीक है। अभी ए बिग का है, बीस बिग का है, बीस बिग, बीस बिग नहीं आना चाहिए था, तो हमने वैल्यू कौन सी एंटर की, हाँ बारह, ठीक है, बी बिग आना चाहिए था, ठीक है। ये देखो if else का सिंपल if else का प्रोग्राम, अगर जे वाली कंडीशन ट्रू होएगी तो जे वाला जे वाली बॉडी एग्जीक्यूट होएगी, अगर जे वाली कंडीशन फॉल्स होगी तो एल्स पार्ट तो एग्जीक्यूट होना ही होना। मतलब कि एल्स पार्ट पे कंट्रोल, एल्स पार्ट पे कंट्रोल तभी आएगा अगर इफ की कंडीशन फॉल्स होती है, अगर इफ की कंडीशन फॉल्स होती है तभी कंट्रोल एल्स पे आएगा। अगर एल्स मतलब अगर इफ की कंडीशन ट्रू होती है तो कंट्रोल कभी भी एल्स पे नहीं जाएगा, मतलब दोनों में एक में एक की कंडीशन चलेगी। अगर इफ की जे कंडीशन ट्रू होगी तो जे वाली बॉडी एग्जीक्यूट होगी, अगर कंडीशन फॉल्स होगी तो एल्स वाली, ठीक है। If else दोनों में एक ही बॉडी चलेगी दोनों में, ठीक है, दोनों बॉडी नहीं चलेगी। अगर इफ की कंडीशन ट्रू होगी तो कंट्रोल इस पे आएगा, कंडीशन फॉल्स होगी तो नीचे चला जाएगा, ठीक है। ये तो if else का था, तो ठीक है। तो इसमें देखते हैं हम कि जे वाला प्रोग्राम है, इसमें आप देखोगे कि इसमें देखते हैं हम और इस प्रोग्राम में और इस प्रोग्राम में डिफरेंस क्या है, दोनों प्रोग्राम में डिफरेंस क्या है वो देखते हैं। आ, इसमें हमने क्या कर दिया, ए में ग्रेटर दे दी बड़ी, हमने ए में की वैल्यू दे दी ग्रेटर, ग्रेटर दे दी, हमने ए में दे दी नाइन, बी में दे दी सेवन, ए में नाइन बी में सेवन। नाइन जो होता है वो ग्रेटर देन होता है सेवन से, नौ जो बड़ा होता है सेवन से, यस कंडीशन ट्रू है, कंट्रोल बॉडी में बी is big, ठीक है। बी is big, देखो कंडीशन ट्रू हो गई, उस, उसके बाद देखो मैसेज प्रिंट हो गया, उसके बाद कंट्रोल नीचे चला गया। जे इसने भी जे भी कंडीशन को टेस्ट किया कि नौ जो छोटा होता है सेवन से, नहीं, कंडीशन फॉल्स, नीचे आ गया, बॉडी में नहीं गया कंट्रोल क्योंकि कंडीशन फॉल्स के नीचे आ गया, ठीक है। इसमें आ जाओ, ए, नौ जो, नौ जो बराबर होता है सेवन से, क्योंकि ए में नाइन है बी में सेवन है, नौ जो बराबर होता है सेवन से, यस सॉरी नौ जो बराबर होता है सेवन, नो कंडीशन फॉल्स है, क्योंकि नौ तो बड़ा होता है सेवन छोटा होता है, नौ बराबर होता है सेवन पे, सेवन, सेवन से नहीं, कंडीशन फॉल्स होगी कंट्रोल कि पहली कंडीशन ट्रू होगी, जे इज बिग आ गया, जे भी कंडीशन फॉल्स थी, जे वाली, ये दोनों कंडीशन कंपाइलर ने चेक की। जब कंपाइलर दोनों कंडीशन को चेक करेगा तो उसका टाइम वेस्ट होगा, उसका टाइम कंज्यूम होगा, ठीक है। तो ये हो गया कि दोनों कंडीशन ट्रू होने के बावजूद भी उसने दो, दोनों कंडीशन को चेक किया। अब इसमें आ जाते हैं, <clears throat> इसमें भी हमने नाइन वैल्यू दी थी, बी में सेवन वैल्यू दी थी, ए में नाइन बी में सेवन। अभी जहाँ पे चेक करेगा जो नाइन वैल्यू है वो ग्रेटर देन होती है सेवन से, यस इज बिग। पहली कंडीशन ट्रू होगी, कंट्रोल ने एल्स पे जाना ही नहीं है, कंट्रोल सीधा गेट्स पे चला जाएगा, प्रोग्राम से बाहर निकल गया, अपना टाइम सेव हो गया, कंपाइलर का टाइम सेव हो गया, क्योंकि उसने कंडीशन टेस्ट की, अगर पहली कंडीशन फॉल्स थी तभी वो एल्स पे जाता, पहली कंडीशन ट्रू हुई उन्हें एल्स पे जाना नहीं, अगर इफ की कंडीशन फॉल्स होती तभी एल्स पे जाएगा, अदरवाइज वो एल्स पे कभी नहीं जाएगा। कंडीशन ट्रू इज बिग बाहर आ गया। अगर हम इसको फॉल्स कर देंगे, ए में सेवन दे देंगे बी में नाइन, तभी वो एल्स पार्ट पे जाएगा। अगर जे वाली ट्रू है तो इस पर कभी नहीं जाएगा, जे वाली फॉल्स होगी तभी एल्स पे जाएगा, अगर जे वाली ट्रू हो गई, जे वाली एल्स इफ वाली ट्रू हो गई तो इसमें आ जाएगा, अगर जे वाली फॉल्स तभी एल्स पे जाएगा, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, इसमें टाइम कंज्यूम ज़्यादा हो रहा है, अगर सभी इफ यूज़ करेंगे, if else यूज़ करेंगे तो टाइम कंज्यूम कम होगा, ठीक है। ये तो हमारा प्रोग्राम इफ और if else और if else if का, ठीक है। इसमें कोई भी दिक्कत तो प्लीज़ कमेंट करके बता सकते हो। अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आ रहे हो, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे लाइक करना, शेयर करना, प्लीज़ कमेंट जरूर करना। Thanks for watching.